हेलो फ्रेंद्स वेलकम टे अन्हादर वीडियो प्स्टाक मर्केट आज हम डिसकस करने वाले ओयल इंडिया लिमिटेट के क्यू तुक है रिजल के बारे में सबसे बहले हम जान लेते स्टैनल रेजल को और रेविन्यु प्रम अपरेशन जाघो 3311 करोड़ा वाट रास्ट या सेंब काटर में 3301 करोर के अगेंस्ट 2165 करोड़ थे नी क्वाटर अन्हादर अन्हार रेविन्यू प्रम अपरेशन इंक्रीज तोल एक्सेस का जो नम्बर है वो 3004 करोले लास्ट फ सेम क्वाटर में 1,927 करो थे यानि क्वाटर औन क्वाटर योन अन यर तोटाल एक्सपेंस करें वो भी इंप्रूब हुआ है नाओ यह जो फिगर है वह प्रॉफिट बीफोर टैक्स का फिगर अगर हम इस पर्टिकॉलर क्वाटर में प्रॉफिट भीवो टैक्स जोए वह 673 करोर है लास्ट करोटा में 677 करो था लास्ट यह सैमकर्ण पे तो ह ".. 200 ऐं एस तीन क्रोब है। अगर हम टोटाल प्रॉफित को देखें 504 करोर वर्सस फाइव हैंडों क्वाटर यहा सेमक्वाटर में 238 कर यह जो थोड़ा डिक्लाइन हुआ ह। Although in this particular quarter हम जानते कुरूट का प्राइस जो है वो सबसे उपर है but instead of that profit जो है वो थोड़े negative है अगर हम इस company के consolidated profit and loss के figure को देखे revenue from operation 7,254 करो last quarter में 6,201 करो थे last year same quarter 5,465 करो थे total expenses 5,664 करो last quarter में 4,776 करो last year same quarter में 4,198 करो जिस तरह से revenue from operation बड़े है quarter on quarter year on year total expenses भी quarter on quarter year on year बड़े है now profit before tax 1,856 करो वर्से 1,678 करो चुके last quarter का profit before tax था last year same quarter में 1,324 करो यह quarter on quarter year on year profit before tax जो है वो इंक्रीस हुआ है now जो profit for the period है वो है 1,454 करो last quarter में 1,214 करो थे last year same quarter में 1,058 करो यहनी quarter on quarter year on year net profit increase हुआ है total standalone figure को अगर हम देखे सो quarter on quarter जो profit थोड़े घट है बहुत साथ नहीं थोड़ा घटा है but अगर हम consolidated profit and loss को देखे सो year on year quarter on quarter बोट इस aspect profit का figure बहुत ही अच्छा बड़ा है now अगर हम oil India के आज के price को देखे 222 almost यह stock close हुआ है 52XI 267, 52XI 83 now अगर हम standalone result को देखे तो result उतने अच्छे नहीं है इस से भी ज्यादा result अच्छा हो सकता था but consolidated profit and loss के result बहुत ही अच्छे आए है and इसको market reward देगा आप देखने की बात यह है कि brokerage के target आएगा and market इसको कैसे लेगा market क्या standalone result को देखे इसको punish करेगा या फिर consolidated profit and loss को देखे इसको reward देखा वो तो आने वाले time में हमें पता चलेगा all the stock is very good P 7.35 market cap 24,000 करोर everything is very good in this particular stock थोड़ा slow muba stock है for the investment per bus that is nothing is wrong यह था आए इंडिया को लेकिए मेरा का अनलेसिस वीडियो इंफर वीडियो अच्छे लगे चैनल को like subscribe करना मत भूले see you on the next video guys till then good bye